Hello students, class seven geography chapter seven human environment settlement transport and communication. इसमें ये हमारा मानवीय पर्यावरण, बस्तियाँ, Transport परिवहन, communication संचार, इसके बारे में पढ़ेंगे। ठीक है बच्चों? In chapter one in you have learn that early human beings dependent entirely on nature for food, clothing and shelter. But with time they learned new skills to grow food, build homes and develop better means of transport and communication. In this way, their modif- in this way they modified the environment where they lived. बच्चों इसमें बताया गया है कि जब चैप्टर वन में हम पढ़ चुके हैं कि जो अर्ली ह्यूमन थे वो फ़ूड के लिए, कपड़ों के लिए और शेल्टर यानी आवास के लिए पूरी तरह से किस पर निर्भर थे? प्रकृति पर। लेकिन समय के साथ साथ उसने नए नए स्किल्स यानी कौशल विकसित करके भोजन का उत्पादन किया, घर बनाए, यातायात यातायात संचार के बेहतर साधनों का उसने विकास किया। इस प्रकार उसने अपने आवास के वातावरण को इस प्रकार जो है उसने अपने आवास के वातावरण को क्या किया था, उसने अपने अनुकूल बना लिया था। अब है हमारा कि settle settlements are places where people build their homes. Early human beings lived on trees and in caves. कि सेटलमेंट्स वो स्थान होते हैं जहाँ पर कि लोग घर बनाकर रहते हैं। अर्ली ह्यूमन जो थे वो अधिकतर कहाँ थे? ट्री पर यानी पेड़ों पर और गुफाओं में रहते थे। When they started to grow crops, लेकिन जब उसने जो है क्रॉप्स को उगाना यानी फ़सलों को उगाना शुरू किया तो it became necessary to have permanent home. तो ये जो है नेसेसरी यानी आवश्यक हो गया था परमानेंट होम बनाने उनके लिए, आ, आ, मतलब स्थायी रूप से घर बनाकर रहना ये उनके लिए आवश्यक हो गया था। The settlements grew near the river valley as water was available and land was fertile. जो सेटलमेंट्स थी वो नदी घाटियों पर बनाई गई जो क्योंकि वहाँ पर जो है पानी उपलब्ध था और उपजाऊ भूमि उपलब्ध थी। With the development of trade, commerce and manufacturing, human settlement became larger. अब जो है कि व्यापार यानी ट्रेड्स, व्यापार, कॉमर्स, वाणिज्य एंड मैन्युफैक्चरिंग, इसकी वजह से क्या हुआ था कि जो मानव बस्तियाँ थी वो और बड़ी होती चली गई। Settlement flourished and civilization developed near river valley. जो नदी घाटी के निकट जो बस्तियाँ थी वो आ, मतलब बनने लगी और उसमें जो है सिविलाइजेशन यानी सभ्यता का विकास हुआ। अब देखिए सेटलमेंट्स can be permanent और टेम्परेरी। Settlement दो प्रकार के हो सकते हैं, परमानेंट और टेम्परेरी, स्थायी और अस्थायी। Settlements which are occupied for a short time are called temporary settlement. जो कि जो बस्तियाँ कुछ समय के लिए बनाई जाती थी उन्हें कैसे कहते थे? टेम्परेरी Settlement कहते थे। और अब इसमें है कि देखिए दे जो इसमें टेम्परेरी जो थी बस्तियाँ होती थी, उसमें क्या होता था कि वो जो घने जंगल, गर्म और ठंडे रेगिस्तानों तथा पर्वतों के निवासी उसमें आकर अस्थायी वस्तुओं, बस्तियों में रहते थे। They practice hunting, gathering, shifting, cultivation and transhumance. अब however more and more settlements today are permanent settlements. लेकिन आज जो है अधिकांश बस्तियाँ जो है परमानेंट बस्तियाँ हैं और the people build homes to live in, और इन बस्तियों में जो लोग क्या है घर बनाकर रहते हैं। अभी देखिए इसमें एक स्टोरी बताई गई है इसमें, इस पैराग्राफ में कि इसमें जो है एक मैरी, मैरी एक बच्ची थी जिसका कि बर्थडे पार्टी थी, लेकिन वो जो है अपने बर्थडे का जो केक नहीं काटती है, अपने एक फ्रेंड गुरप्रीत का वो इंतज़ार कर रही होती है। तो जब वो उसकी फ्रेंड आखिर में आई जाती है तो उसकी खांसते हुए या हाँफते हुए आती है, तो उसकी मम्मी जो है उसकी पीठ को थपथपाती है। जब उससे पूछा जाता है तो वो कहते बताती है कि ये रास्ते में जो है जाम लगा हुआ था। तो फिर वो पूछते कि जाम क्यों लगा हुआ है, तो उसकी मम्मी बताती है कि अधिकतर गाँव से जो है शहरों में आकर के लोग रहने लगे हैं, जिसकी वजह से यातायात मतलब काफ़ी बढ़ गया और जिससे जाम रहने लगा है। और तो वो पूछते कि इतने शहरों में लोग क्यों आते हैं, तो फिर उसको बताया जाता है कि यहाँ पर अच्छी नौकरी की तलाश में, बेहतर शिक्षा के लिए और जो मेडिकल फैसिलिटी है उसके लिए जो है लोग शहरों में आते हैं। फिर वो पूछती है कि यदि जब इतने सारे लोग आते रहेंगे तो फिर वो रहेंगे कहाँ पर, तो उसके पापा जो है मिस्टर थॉमस है वो बताते हैं कि यहाँ पर जो है फिर इसीलिए तो ऐसा हो रहा है कि जब अधिकतर जनसंख्या, अधिकतर लोग शहरों में आते हैं तो यहाँ पर जो है स्लम यानी जो गंदी बस्तियाँ होती हैं वो बन जाती हैं, और जो अवैध रूप से जो ये ना स्क्वेटर सेटलमेंट्स यानी जो इलीगली जो लोग आकर अवैध कब्जा कर लेते हैं भूमि ज़मीनों पर और फिर वहाँ पर अपने के छोटे छोटे से मकान बनाकर रहने लगते हैं। तो इस तरह से ये बस्तियाँ बन जाती हैं और जो लोगों की भीड़ भाड़ होती है उससे जो क्या होता है कि वहाँ पर जो क्या होता है, देखो इसमें कि shortage of power and water supply यानी पानी की कमी और बिजली की कमी के कारण बन जाता है। यहाँ पर जो है, यहाँ पर कंजस्टेड एरिया होते हैं और अनहाइजीनिक कंडीशन रहती है। यहाँ पर प्रसाद कहता है कि हमारे गाँव में जो है बहुत बड़े सिनेमा हॉल नहीं है, अच्छे स्कूल नहीं है, अच्छे अस्पताल नहीं है, लेकिन फिर भी हमारे यहाँ पर खुली हुई भूमि है और सांस लेने के लिए ताज़ी हवा मिलती है। फिर वो बताता है कि एक बार मेरे दादाजी बीमार हो गए थे तो उनको जो है इलाज के लिए कहाँ लाया गया था, शहर में लाया गया था अस्पताल में। तो यही बताया गया है इस इसमें पैराग्राफ। अभी from the above conversation we can identify two different pictures of settlement. तो अब जो इस पूरी कन्वर्सेशन है इससे हमें पता चलता है कि जो Settlement होते हैं वो दो प्रकार के होते हैं, एक तो रूरल और दूसरे अर्बन Settlement यानी ग्रामीण और शहरी। The villagers, the the villages are rural settlement where people are engaged in activities like agriculture, fishing, forestry, craft works and trading etcetera.
तो इसमें जो बताया गया है कि ग्रामीण बस्तियाँ वो होती हैं जहाँ पर लोग फ़ार्मिंग, फिशिंग और क्राफ्ट्स वगैरह का काम करते हैं, ठीक है। अब एक rural settlements can be compact और स्कैटर्ड। जो रूरल सेटलमेंट्स होते हैं वो बस्तियाँ वहाँ की कैसी होती हैं, मतलब वहाँ पर दूर दूर से दूर दूर मकान बने हुए होते हैं, बिखरी हुई सी होती हैं वहाँ पर। और एक compact settlement is a closely built area of dwellings wherever flat land is available. अब जहाँ पर जो जो ग्रामीण बस्ती सघन या जो बिखरी हुई होती हैं तो इनकी घर जो है इसमें सघन बस्तियों में जो है घर पास पास बने होते हैं और जो वैसी बस्तियाँ होती हैं, बिखरी हुई बस्तियाँ होती हैं, उसमें जो है लोगों के घर दूर दूर बने हुए होते हैं। इस प्रकार की बस्तियाँ जो है कि this type of settlements is mostly found, इस प्रकार की बस्तियाँ अधिकतर हिली ट्रैक्स यानी पहाड़ी क्षेत्रों में, घने जंगलों में और जहाँ की जलवायु अति विषम होती है वहाँ पर पाए जाते हैं। ठीक है, फिर से देखिए इन ये यहाँ पर कि in a scattered settlement dwellings are spaced over an extensive area. This type of settlements is mostly found in hilly tracts, thick forests and region of extreme climate. यानी इसमें वही है कि जो बिखरी हुई यानी बस्तियाँ होती है वहाँ के लोग घर से दूर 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 क्षेत्रों में फैले होते हैं और इस प्रकार की बस्तियाँ मुख्यतः पहाड़ी क्षेत्रों पर पाई जाती हैं, घनी जंगलों में और जहाँ पर की जलवायु अति विषम होती है वहाँ पर पाई जाती हैं। In rural areas people build houses to suit their environment. Rural area यानी ग्रामीण क्षेत्रों में लोग अपने पर्यावरण के अनुकूल घर बनाते हैं। In regions of heavy rainfall they are slanting roofs. जहाँ पर अधिक वर्षा होती है तो वहाँ पर वहाँ के क्षेत्रों में जो है ढल ढलान वाली छतें बनाई जाती है। इस तरह से, मतलब कि थोड़े इस तरह से ये है तो इस तरह से ये ढलान आ गया जो इस तरह से जाके बरसात का पानी भरा ना रहे, तो इस तरह से वहाँ के ढलान वाली छतें बनाई जाती हैं। Places where water accumulates in the rainy season the houses are constructed on a raised platform और स्टिल्ट्स। यानी इसमें है कि जहाँ पर अधिक जल जमाव यानी जल भरने का वो रहता है तो वहाँ पर ऊँचे प्लेटफॉर्म या स्टिल्ट पर घर बनाए जाते हैं। देखिए आपने ये तरह से ऊँचे ऊँचे, फिर उस इतने ऊंचाई पर फिर यहाँ पर ये देखो, इसमें देखिए कि ये कितने ऊँचे ऊँचे प्लेटफॉर्म पर फिर ऊपर मकान बनाए गए हैं। ठीक है, अब है thick mud walled houses with thatch roofs are very common in areas of hot climate. कि जहाँ पर गर्म जलवायु वाले क्षेत्र होते हैं वहाँ पर मिट्टी की मोटी दीवार वाले घर बनाए जाते हैं। Local materials like stones, mud, clay, straw etcetera are use to constructed houses.
पत्थर, चिकनी मिट्टी आदि का उपयोग करके ये घर बनाए जाते हैं। The towns are small and the cities are larger urban settlements. नगरीय वस्तु में जो नगर छोटे और शहर उनसे अड़ी उनसे बड़ी बस्तियाँ होती हैं। यानी जो नगरीय बस्तियाँ होती हैं उनमें नगर छोटी एवं शहर जो है उनसे बड़ी बस्तियाँ, नगरों में छोटी और शहरों में बड़ी बस्तियाँ होती हैं। In urban areas the people are engage in manufacturing trading. जो नगर के लोग होते हैं वो व्यापार एवं सेवा कार्यों में आ, सेवा आ, मतलब जो है सेवा कार्यों में सेवा क्षेत्रों में वो कार्यरत रहते हैं। ठीक है बच्चों, अब इतना ही आज हम इसको रीड करेंगे, इससे नेक्स्ट जो है हम कल रीड करेंगे। ओके, आप इतना चैप्टर आप रीड करना। Okay, thank you.